एक दिन शेयर बाजार में सोने का सट्टा लगाने वाला एक धनी व्यक्ति बाबा के दरबार में मौजूद था। बाबा ने बातचीत के विषय के रूप में सोने का परिचय दिया और कहा, भविष्य में सोने की कीमत नीचे जाएगी। अमीर आदमी ने कहा, नहीं बाबा, ऐसी कोई संभावना नहीं है। बाबा ने कुछ कारण बताए और कहा, इसकी कीमत निश्चित रूप से कम होगी। उस आदमी ने अपना सारा सोना मामूली लाभ पर बेच दिया। बाद में कीमत कम हुई और वह आदमी एक बड़े नुकसान से बच गया। जब वे अगली बार बाबा से मिलने आए तो उन्होंने कृतज्ञता प्रकट करने के लिए उन्हें दो हजार रुपये की पेशकश की। तमाम मिन्नतों के बावजूद बाबा ने पैसे नहीं लिए। उसके जाने के बाद एक भक्त ने बाबा से कहा कि धन का उपयोग आश्रम और मंदिर के लिए किया जा सकता था। वह जानना चाहता था कि बाबा ने प्रस्ताव को क्यों ठुकरा दिया। बाबा ने कहा कि वह मुझे उस पैसे से खरीदना चाहता था। यह शुद्ध दान नहीं था। अगर शुद्ध दान होता तो वो पहले ही कर चुका होता जब पहली बार वो मिला था। लाभ के बाद अब दान करना शुद्ध दान नहीं है।